आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से फुली आटोमेटिक वाशिंग मशीन में पेरशूट जैकेट्स को जिनके उपर फंगस हो यानि फंगस इंफेक्टेट पेरशूट जैकेट्स को किस तरह से प्रॉपर वाश किया जाए तो वीडियो के अंट तक जरूर जासे चुकि ये मौन्सों सीजन बहुत ही लॉंग चल रहा है तो इनके उपर फंगस आ चुका था वाइटिश वाइटिश सामने नजर आ रहा था तो सबसे पहले मैंने इनको निकाल के एक गीला कपड़ा लेके पहले तो इससे फंगस को रिमूव कर दिया और रिमूव कर कर लिया इनके पॉकिट्स चेक कर लिये हैं जिपस बंद कर लिये जो जिनके बटन्स थे वो बटन्स बंद कर लिये बंद करने के बाद अब हम इनको लेके जाएंगे वाश्रू में चुकि हमारा लांट्री एरिया जो है एक वाश्रू में बना है तो वहीं पर इसको लेके के लिए, हाई वाटर लेवल के पानी के फिलिंग कर लिए है मैं तो चरफ पर ने कम कुट्व करती है अप уд Creek Tab । आप 12 कजीजी फूली ऊटमेटिक वौशिंग मेशिम करें तो उसमें जेकिट के कुट्व माइसमें है वक्पोच मेशिसप्रियड करके हैं। minimum आप one भी ले सकते हैं two भी ले सकते हैं यानि अगर मैं average बताओं तो two to four medium size gents jackets जो हैं इसमें easily आप wash कर सकते हैं so यहां पर one by one हम यह jacket इसके अंदर डाल लेते हैं उसके बाद हम add करेंगे liquid detergent so इतनी कम quantity में jackets क्यों लेंगे although हमारी washing machine जो है 12 kg है reason यहां पर मैं बताती चलू reason जी है कि आपकी जो parachute jackets होती है वो parachute layer तो होती है from inside and outside as well लेकिन इनके अंदर होता है polyester so जिस P material के अंदर polyester होता है तो आपको बता है polyester बहुत ज्यादा quantity में water absorb करता है इसकी capacity बहुत ज्यादा होती है जिसकी वज़ा से एक तम से washing machine के अंदर बहुत ज्यादा filling हो जाती है फिर washing machine अगर इससे ज्यादा डालेंगे तो washing machine इसको इसका wash cycle नहीं चलेगा washing machine काम नहीं करेगी so यहां पर मैं डाल रही हूँ liquid detergent और उसका हम एक cap ले लेंगे एक cap क्योंकि मैंने कुछ सर्फ की quantity भी add कर दिये पहले और एक cap बहुत sufficient इसलिए भी होगा कि अगर आपका water level high हो या maximum हो तो उस सब में एक cap बहुत sufficient होता है लेकिन यहां पर जालने का मक्सद कुछ हो रहे चुके आगे चलके बताती हो यहां पर हम सबसे पहले select करते हैं mode so mode मैंने wool mode ही select किया है आप चाहें तो eco या heavy पर भी इसको wash कर सकते हैं आज की video में हम experience करेंगे कि हम इसको wool mode भी wash करें so water level अभी मैंने जो select के वो medium है rinse one कर लिया है और spin time फोड कर लिया है तो उसके लिए मैं वीडियो पहले से upload कर चुकी हूँ आप चाहें तो जाके देख सकते हैं so यहां पर तमाम प्रोसेस हो चुका है complete last पर हमारे spinning के चार मिनर्स रह रहे हैं यहां पर दिखाने का मक्सित यह है कि मैं आपको दिखा रही है कि जैसे ही spin time आया तो washing machine दोबारा से rinse पे चलीगी अब बार बार मैंने forward mode लगा दिया आप देख सकते हैं कि बार बार में इसको power on करके बार बार spin करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन spin नहीं हो रही मुझे पता है spin नहीं होगी इसके अंदर काफी ज्यादा अभी हुमिडिटी है जब भी आप आपने करना कि है सिंपली एक दफाह हाथ उसे अच्छी तरह से नचोड लेना है और अगर मेरी तरह आप में जान ज्यादा नहीं और अच्छी तरह आप नचोड नहीं सकते के लिए helpful रहेगी मिलती हों इसी तरह की नहीं वीडियो के साथ लाहाफेज